नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 10 Kshitij भाग टू का पाठ netaji ka chashma, जिनके लेखक स्वयं प्रकाश जी हैं, इसका मैं MCQ प्रश्न उत्तर पढ़ाने जा रही हूँ। MCQ को Multiple Choice Question कहा, कहा जाता है, या इसको ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न उत्तर कह सकते हैं, या हिंदी में बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर कहा जाता है। इसमें आपको चार ऑप्शन रहेंगे, तीन गलत रहेगा, एक सही रहेगा। और इस बार आप लोगों को MCQ प्रश्न उत्तर भी एग्जाम में पूछे जा, जाएंगे। और बच्चों, मैं Class 9, Class 10, Kritika, Kshitij, Sparsh, Sanchayan, इसका मैं सारा MCQ बना चुकी हूँ। और full explanation, summary, question answer, Hindi व्याकरण, सारे चैप्टर को मैं आसान रूप में पढ़ाई हूँ। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, अभी हम लोग netaji ka chashma, इसका MCQ प्रश्न उत्तर पढ़ेंगे। इसमें कुछ अर्थ ग्रहण संबंधी जो है, अर्थ ग्रहण के लिए कुछ पैराग्राफ दे दिया गया है, जिसमें से ही प्रश्न आपको पूछे जाएंगे। तो ये पैराग्राफ चाहे तो आप नहीं भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर पढ़ेंगे तो आपको ही फायदा होगा, इसमें आपको उत्तर समझने में आसान हो जाएगा। इसलिए मैं इसको कुछ पढ़ के सुना दे रही हूँ और फिर MCQ बताऊंगी। तो इसमें क्या कहा गया है कि निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सही विकल्प का चुनाव कीजिए। पहला है, हालदार साहब को हर पंद्रहवें दिन कंपनी के काम के सिलसिले में उस कस्बे से गुजरना पड़ता था। कस्बा बहुत बड़ा नहीं था जिसे पक्का मकान कहा जा सके, वैसे कुछ ही मकान और जिसे बाजार कहा जा सके वैसा ही एक बाजार था। कस्बे में एक लड़कों का स्कूल, एक लड़कियों का स्कूल, एक सीमेंट का छोटा सा कारखाना, दो ओपन एयर सिनेमा घर और एक ठो नगर पालिका भी थी। नगर पालिका थी तो कुछ न कुछ करती भी रहती थी। कभी कोई सड़क पक्की करवा दी, कभी कुछ पेशाब घर बनवा दिए, कभी कबूतरों की छतरी बनवा दी, तो कभी कभी सम्मेलन करवा दिए। इसी नगर पालिका के किसी उत्साही बोर्ड या प्रशासनिक अधिकारी ने एक बार शहर के मुख्य बाजार के मुख्य चौराहे पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक संगमरमर की प्रतिमा लगवा दी। तो ये पैराग्राफ आप पढ़े होंगे, अब इसमें से ही आपको प्रश्न आएंगे। पहला प्रश्न है, कंपनी के काम के सिलसिले में कस्बे से कौन गुजरते थे? क हवलदार, ख जेलदार साहब, ग हालदार साहब, घ जमादार साहब। तो आप लोग पढ़े होंगे चैप्टर, उसमें क्या कहा गया था कि कंपनी के सिलसिले में कस्बे से हालदार साहब गुजरते थे।
तो ग उत्तर इसका सही होगा। दूसरा प्रश्न है, जिस कस्बे से हालदार साहब गुजरते थे वह कैसा था? क बहुत बड़ा, ख बहुत छोटा, ग महानगर जितना, घ बहुत बड़ा नहीं था। तो जिस कस्बे से हालदार साहब गुजरते थे वह कैसा था? इसका उत्तर है घ, वह वह बहुत बड़ा नहीं था। मतलब कस्बा जो था वह बहुत बड़ा नहीं था, मीडियम था। तीसरा प्रश्न है, एक ठो का क्या अर्थ है? क एक अदद, ख एक स्थान, ग एक नगर, घ किसी वस्तु का नाम। तो एक ठो का क्या अर्थ है? इसका सही उत्तर है क एक अदद, मतलब एक इकाई। चौथा प्रश्न है, चौराहे पर किस नेता की मूर्ति लगवाई गई? क महात्मा गांधी, ख सुभाष चंद्र बोस, ग सरदार पटेल, घ पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो चौराहे पर किस नेता की मूर्ति लगवाई गई? इसका सही उत्तर है ख सुभाष चंद्र बोस, मतलब सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति लगवाई गई। नीचे उत्तर भी दिया गया है, आप उसको देख भी सकते हैं। पांचवा प्रश्न है, उस कस्बे में किस चीज का कारखाना था? क वस्त्र बुनाई, ख इस्पात कारखाना, ग खाद कारखाना, घ सीमेंट कारखाना। तो उस कस्बे में किस चीज का कारखाना था? इसका सही उत्तर है घ सीमेंट कारखाना। अब दूसरा प्रश्न अभ्यास देखिए। जैसा कि कहा जा चुका है, मूर्ति संगमरमर की थी। टोपी की नोक से कोट के दूसरे बटन तक कोई दो फुट ऊंची, जिसे कहते हैं बस्ट, और सुंदर थी। नेताजी सुंदर लग रहे थे, कुछ कुछ मासूम और कमसीन फौजी वर्दी में। मूर्ति को देखते ही दिल्ली चलो, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा या वगैरह याद आने लगते थे। इस दृष्टि से यह सफल और सराहनीय प्रयास था। केवल एक चीज की कसर थी जो देखते ही खटकती थी। नेताजी की आंखों पर चश्मा नहीं था, यानी चश्मा तो था लेकिन संगमरमर का नहीं था। एक सामान्य और सचमुच के चश्मे का चौड़ा काला फ्रेम मूर्ति को पहना दिया गया था। हालदार साहब जब पहली बार इस कस्बे से गुजरे और चौराहे पर पान खाने रुके, तभी उन्होंने उसे लक्षित किया और उनके चेहरे पर एक कौतुक भरी मुस्कान फैल गई। वाह भाई, यह आइडिया भी ठीक है, मूर्ति पत्थर की लेकिन चश्मा रियल। अब इसमें से आपको कुछ प्रश्न बनेंगे। पहला प्रश्न है, नेताजी की मूर्ति किसकी बनी हुई थी? नेताजी की मूर्ति किसकी बनी हुई थी? क तांबे की, ख चांदी की, ग मिट्टी की, घ संगमरमर की। तो उत्तर होगा घ संगमरमर की। दूसरा, बस्ट किसे कहते हैं? क मूर्ति को, ख पत्थर को, ग छाती तक मूर्ति को कहते हैं और घ आदमकद मूर्ति को कहते हैं। तो बस्ट किसे कहते हैं? इसका सही उत्तर है ग छाती तक मूर्ति को कहते हैं।
तीसरा प्रश्न है, नेताजी किस वेशभूषा में थे? क खादी कपड़ों में, ख साधारण कपड़ों में, ग फौजी वर्दी में, घ रेशमी वस्त्रों में। तो नेताजी किस वेशभूषा में थे? इसका सही उत्तर है ग फौजी वर्दी में थे। चौथा प्रश्न है, netaji ka chashma कैसा था? क चौरा काला असली, असली फ्रेम वाला, ख संगमरमर का, ग तांबे से बना, घ लकड़ी का बना। तो netaji ka chashma कैसा था? इसका सही उत्तर है क चौड़ा काला असली फ्रेम। पांचवा प्रश्न है, हालदार साहब के चेहरे पर कैसी मुस्कान फैल गई? क गंभीर मुस्कान, ख कौतुक भरी, ग शरारत भरी, घ दर्द भरी। तो हालदार साहब के चेहरे पर कैसी मुस्कान फैल गई? इसका सही उत्तर है ख कौतुक भरी। छठा प्रश्न है, ये पांचवा प्रश्न है और छठा प्रश्न है, मूर्ति बनाने का कार्य किसको सौंपा गया? क एक प्रसिद्ध मूर्तिकार को, ख कस्बे के हाई स्कूल के ड्राइंग मास्टर को, ग कस्बे के एक चित्रकार को, घ स्थानीय बढ़ई मिस्त्री को। तो आप लोग पढ़े होंगे चैप्टर कि मूर्ति बनाने का कार्य किसको सौंपा गया था। इसका सही उत्तर है कस्बे के हाई स्कूल के ड्राइंग मास्टर को। सातवां प्रश्न है, मोतीलाल जी ने नगर पालिका के बोर्ड को क्या विश्वास दिलाया? क मैं बहुत अच्छा मूर्तिकार हूँ, ख मुझसे अच्छी मूर्ति कोई नहीं बना सकता, ग मैं नेताजी की मूर्ति एक माह में बना दूंगा, घ मैं इस मूर्ति को कम लागत में तैयार कर दूंगा। तो मोतीलाल जी ने नगर पालिका के बोर्ड को क्या विश्वास दिलाया? तो इसका सही उत्तर है ग मैं नेताजी की मूर्ति एक माह में बना दूंगा। आठवां प्रश्न है, मूर्ति को देखने पर क्या बात सबसे ज्यादा खटकती थी? क मूर्ति की आंखों पर संगमरमर का चश्मा न होना, ख नेताजी का फौजी वर्दी में न होना, ग मूर्ति का सुंदर न होना, घ इनमें से कोई नहीं। तो मूर्ति को देखने पर क्या बात सबसे ज्यादा खटकती थी? इसका सही उत्तर है क मूर्ति की आंखों पर संगमरमर का चश्मा न था, मतलब नहीं होना। नाइन नंबर प्रश्न है, हालदार साहब के चेहरे पर कौतुक भरी मुस्कान क्यों फैल गई? क नेताजी की मूर्ति को देखकर, ख पान वाले को देखकर, ग नेताजी के चेहरे पर काले फ्रेम के सचमुच के चश्मे को देखकर, घ उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। तो हालदार साहब के चेहरे पर कौतुक भरी मुस्कान क्यों फैल गई? इसका सही उत्तर है ग नेताजी के चेहरे पर काले फ्रेम के सचमुच के चश्मे को देखकर। दस नंबर प्रश्न है, हालदार साहब की क्या आदत थी? क हालदार साहब जब भी इस कस्बे से गुजरे गुजरते थे तो वे नेताजी की मूर्ति वाले चौराहे पर रुककर पान खाते थे। ख हालदार साहब को पान वाले से मिलना अच्छा लगता था। ग हालदार साहब नेताजी की मूर्ति को चश्मा पहना देते थे। घ हालदार साहब पान वाले से मजाक अवश्य करते थे। तो प्रश्न क्या पूछा जा रहा है? प्रश्न पूछा जा रहा है कि हालदार साहब की क्या आदत थी?
तो इसका सही उत्तर है क, हालदार साहब जब भी इस कस्बे से गुजरते तो वे नेताजी की मूर्ति वाले चौ, चौराहे पर रुककर पान खाते थे। आप चैप्टर में पढ़े होंगे। और ग्यारह नंबर प्रश्न है, कैप्टन चश्मा वाला अपने गिने चुने फ्रेमों में से एक फ्रेम नेताजी की मूर्ति को क्यों पहनाता था? क, कैप्टन को नेताजी की बिना चश्मे वाली मूर्ति आहत करती थी। ख, उसको लगता था कि यह देशभक्तों का अनादर है। ग, वह नेताजी को असली रूप में देखना चाहता था। घ, उपर्युक्त सभी कथन सत्य है। तो प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि कैप्टन चश्मा वाला अपने गिने चुने फ्रेमों में से एक फ्रेम नेताजी की मूर्ति क्यों को क्यों पहनाता था? इसका सही उत्तर है उपर्युक्त सभी, यानी नेताजी बिना मूर्ति के जो वे देखते थे तो उनको आहत करता था, उनको लगता था कि यह देशभक्त भक्तों का अनादर है और उनको यह भी लगता था कि नेताजी को असली रूप में देखना चाहता था, तो कैप्टन इसलिए चश्मा लगा देता था। तो उपर्युक्त सभी कथन इसमें सत्य हैं। बारह नंबर प्रश्न है, हालदार साहब को पान वाले की क्या बात अच्छी नहीं लगती? क, नेताजी का मजाक उड़ाना। ख, चश्मे वाले कैप्टन को पागल कहना। ग, तोंद हिलाकर हंसना। घ, बिना वजह बोलना। तो हालदार साहब को पान वाले की क्या बात अच्छी नहीं लगती थी? इसका सही उत्तर है ख, चश्मे वाले कैप्टन को पागल कहना। तेरह नंबर प्रश्न है, कैप्टन को देखकर हालदार साहब अवाक क्यों रह गए? क, कैप्टन का व्यक्तित्व आकर्षित करने वाला था। ख, कैप्टन सचमुच का कैप्टन था। ग, कैप्टन बूढ़ा मड़ियल तथा लंगड़ा आदमी था। घ, कैप्टन बहुत बहादुर था। तो कैप्टन को देखकर हालदार साहब अवाक क्यों रह गए? इसका सही उत्तर है कि कैप्टन बूढ़ा मड़ियल तथा लंगड़ा आदमी था। मतलब बहुत ही मड़ियल उसको कहा जाता है जो बहुत ही दुबले दुबला पतला था। चौदह नंबर प्रश्न, कैप्टन क्या कार्य करता था? क, वह फेरी लगाकर चश्मे बेचता था। ख, वह फौजियों को ट्रेनिंग देता था। ग, वह एक विद्यालय में शिक्षक था। घ, वह खेती का कार्य करता था। तो कैप्टन क्या कार्य करता था? इसका सही उत्तर है क, वह फेरी लगाकर चश्मे बेचता था। फेरी किसको कहते हैं? आप लोग देखे होंगे रोड के किनारे लकड़ी के डंडे पर बहुत सारे चीज लोग लटका करके बेचते हैं। उसमें कुछ चश्मे भी रहते हैं, कुछ बच्चों के उसमें खिलौने भी रहते हैं, लेकिन कैप्टन जो है वह सिर्फ चश्मा ही बेचता था उस लकड़ी के डंडे पर। तो कैप्टन का क्या कार्य था? इसका सही उत्तर है क, वह फेरी लगाकर चश्मे बेचता था। पंद्रह नंबर प्रश्न है, हालदार साहब क्या सुनकर मायूस हो गए थे? क, नेताजी की चश्मा विहीन मूर्तियों की बात सुनकर। ख, कैप्टन की मृत्यु का समाचार सुनकर। ग, लोगों में देशभक्ति की भावना की कमी देखकर। घ, ख और ग कथन सत्य है। तो हालदार साहब क्या सुनकर मायूस हो गए थे, यानी दुखी हो गए थे? इसका सही उत्तर है ख, कैप्टन की मृत्यु का समाचार सुनकर। सोलह नंबर प्रश्न है, netaji ka chashma कहानी हमें किस भावना को जगाती है? इसका उत्तर है ख, देशभक्ति की भावना को। और नीचे देखिए बच्चों, इसमें प्रश्न का उत्तर भी दिया गया है, मैं तो इसे टिक लगा दी हूँ। और इसी के साथ पाठ की समाप्ति होती है।